सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल Drawing Study को और बेल के आइकन को दबा दें, साथ ही ऑल पर क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिले।
8th class में आज हम पढ़ेंगे प्रश्न नंबर 14। दी हुई चाप AC के बाहर बिंदु P से स्पर्श रेखा खींचो। तो सबसे पहले हमारे को एक दी हुई है चाप, तो हमने एक चाप लेनी है। हम क्या करेंगे, यहाँ से प्रकार खोल के एक ऊपर चाप लगा देंगे इस तरह से। आपके लिए चाप के प्रश्न है और आपके पास चाप की परिभाषा भी है, तो आप चाप की परिभाषा को याद कर सकते हैं और आप समझ सकते हैं कि चाप किसे कहते हैं। ए सी और एक हमें पॉइंट दिया हुआ है P, ये दो चीजें दी हुई है। तो हमने क्या करना है, सबसे पहले तो हमने ए सी को मिलाना है, फिर हमने ए सी रेखा को P point तक आगे बढ़ाना है। ये मैंने यहाँ बढ़ा दिया है। ये P point मैं इसके सीध में बिल्कुल यहाँ पे ले लूंगा। ये मेरा आ गया P point. अब हमने क्या करना है, A और P जो ये रेखा आ रही है पूरी, इस रेखा का हमने समद्विभाजन करना है। अब हम इन दोनों जो चापें कट रही है, इन दोनों पॉइंटों को हम आपस में डॉटेड मिला देंगे। ये प्रश्न जितने भी आप circle Drawing के करेंगे, ये सारे प्रश्न आपको 10th class में भी काम आ सकते हैं, इसलिए अच्छे से पढ़िए। 10th class में भी यही सिलेबस है, थोड़ा सा उसमें चेंज है। जैसे इसमें इधर को ले रखा है, उसमें यहाँ को लिया जाएगा, उसमें जो ना अर्धवृत्त जो मैं लगाऊंगा वो नीचे को है, आपके लिए अर्धवृत्त ऊपर को है। यहाँ से 90 डिग्री कोण में ऊपर को बनाऊंगा, उसमें नीचे को है। थोड़ा थोड़ा सा फर्क है, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं है। तो ये जो पॉइंट हमारा आ गया, इसका नाम हम दे देते हैं ओ, जो सेंटर पॉइंट आया है। हमने क्या करना है, ओ से P जितनी प्रकार खोल दीजिए या ओ से A जितनी प्रकार खोल दीजिए। ये देखिए, और हमने यहाँ पे अर्धवृत्त लगाना है।
अब हमने क्या करना है, जो आपका सी पॉइंट है, सी पॉइंट पर ये जहां पे चाप का एक दूसरा सिरा है, यहाँ पे हमने 90 डिग्री का कोण बनाना है। जितने मैं प्रश्न करवाता हूँ उन प्रश्नों का जो आपकी किताब में प्रश्न दिया हुआ है उसका जो प्रश्न है, फोटो उसका है, वो मैं स्क्रीन पे लगा देता हूँ, तो आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं कि किस तरह से ये प्रश्न बना हुआ है। हर प्रश्न को आपको स्क्रीन में भी दिखेगा, हर प्रश्न आप स्क्रीन में देख सकते हैं। ये हमारा बन रहा है 90 डिग्री का कोण, ये आप देख सकते हैं। जहां पे 90 डिग्री वाली रेखा कोण की जो रेखा है ये आपके इस अर्धवृत्त को काट रही है, ये आपका पॉइंट आ गया के। आपने क्या करना है, P पर प्रकार रखनी है, P point जो आपका है, और K जितनी प्रकार खोलनी है, ये देखिए। और यहां से आपने जो आपने पहले चाप लगाई थी AC, इस चाप तक आपने K point से चाप लगानी है और यहाँ पे पॉइंट का नाम दे देना है R। आपने क्या करना है, R और P को आपस में मिला देना है और ये रेखा आपकी डार्क आई, ये आपकी आंसर रेखा है। ये जो रेखा ये जो AC जो आपके बाहर पॉइंट दिया था P, उसको स्पर्श करती हुई रेखा है, बाहर से AC चाप को स्पर्श करती हुई रेखा है और P point को भी स्पर्श कर रही है। ये प्रश्न नंबर आपका है 14। प्रश्न नंबर 15, दिए हुए वृत्त O के बाहर बिंदु A से स्पर्श रेखा खींचो। तो आपके पास एक वृत्त दिया हुआ है, तो हम सबसे पहले एक वृत्त ले लेते हैं। ये आपका है ओ वृत्त और ओ वृत्त से बाहर बिंदु दिया हुआ है A। तो हमने क्या करना है, O और A को आपस में मिला देना है।
इस तरह से ये हमारी एक रेखा आ गई है। अब हमने इस रेखा को दो भागों में विभक्त करना है, इसका समद्विभाजन करना है। इस तरह से और इस रेखा को, इन चापों को आपस में मिला देंगे। जहां पे ये लाइनें, ये जो रेखा है आपकी OA रेखा को काट रही है, ये पॉइंट आपका आ गया P। ये O वृत्त दिया हुआ था। हमने क्या करना है, P पर प्रकार करके O जितनी प्रकार खोलनी है और यहां से हमने अर्धवृत्त लगाना है। इस तरह से हम अर्धवृत्त लगाएंगे। अर्धवृत्त जहां पे O वृत्त की परिधि को काट रहा है, ये पॉइंट आपका आ गया B। आपने क्या करना है बच्चों, आपने A और B को आपस में मिला देना है और ये आपकी आंसर रेखा है। इस तरह से आपने आज सीखा AC चाप के बाहर दिए बिंदु P से कैसे आपने स्पर्श रेखा खींची और एक वृत्त के बाहर दिए बिंदु A से आपने कैसे स्पर्श रेखा खींची। ये प्रश्न नंबर है 15।